कि अगर ये तूफान था तो प्रले का आना अभी बाकी है कि वगाइ बाकी है अरे ये तेरा मेरा रूम क्या होता है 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 मुझे आज तक नहीं समझाया ये लाइफ मेरी है ये रूम मेरा है तो तू यहां क्या कर रहा है चश्मिश कहीं का आज मेरे प्रोग्राम स्के लिस्ट लंबी है आज में तुझे बाहर नहीं आने दूँगा Earpods यह क्या नाटक है तुमारा? रम मुझे अपना टाइम टेबल दिया था अफिस से फ्री होने के बाद उसे प्रवचर में जाना है फिर अभी के प्रोग्राम का क्या होगा? हरे पताव Bel세요 दूंने मों जो के बाद राकर 25 अबया रामसर, कमाल हुगा, सर आप निन जू का खका ख्रीतने को बोला था को रभूना शेयर के रेट बढ़ते जारहे हैं, सर सर आपने जो शेर खरीते हैं उनके भी रेट बढ़ते ही जा रहे हैं सर यूर्ट रेट सर रामयर में राम का दुश्मन रामण जो कि उनकी पहुंच से कई गोजदूर था क्रिश्न का शत्रू कंस था उनका सगा मामा जो कि उसी शहर में था पांडवों के शत्रू कौरव थे एक ही परिवार खून का रिष्टा और मेरा शत्रू मेरे साथ है आज मैं उसकी वज़ा से मरने जा रहा हूँ मैं अपनी वज़े से मर रहा हूँ इस बात को लेकि आप लोग को डाउट होगा अगर आपको फुल क्लार्टी चाहिए तो आपको मेरी लाइफ के बारे में A to Z पता चलना चाहिए मेरी जिन्दगी इसी थीएटर से शुरू हुई थी जिस दिन हेलो ब्रदर रिलीज हुई उसी दिन मैं भी धर्ती पर रिलीज हुआ मेरे डैडी ने ये सोच अथा कि ट्विन्स होंगे बट मेरी सोलो एंट्री पे मेरे डैड थोड़े डिप्रेशन में थे जैसे जैसे मैं बड़ा होता गया अपने डैड को कंफ्यूज करता गया मुझे स्कूल नहीं जाना मैं नहीं जाओ अंगा स्कूल टीचर का बेटा होकर स्कूल नहीं जाएगा ठीक है चला टीवी देखते है स्कूल का टाइम हो रहा है अभी तो कह रहा था पेट में दर्द है अगर सीने में भी दर्द होता ना तो भी में चुटे नहीं करता चेंज़ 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 अबी सीडी लिखने की उम्र में ए प्लस दी होल स्क्वेर लिख रहा है रियली टेल मी एफॉर आमिताब बी फॉर गॉबी दियोल सी फॉर चीरन जीवी शट अब डिस्मिस और तुम्हें जॉब से निकाला जा रहा है मेरे पिताजी की वज़े से जॉब मिली थी और बेटे की वज़े से चली गई खा डालने ही चाहिए दालने ही चाहिए मुझे दू चिकन चाहिए चिकन अरे चिकन दो ना उसे बिचारे मुर्गे को माल डाला बहुत गलत है यह म मुझे चिकन नहीं दाल चाहिए दाल दे दो न मा क्या हुआ डॉक्टर साब कमाल हो गया आपका बेटा दो ब्रेन लेकर पैदा हुआ है मेरे बेटे के पास दो ब्रेन है याप क्या करें डॉक्टर साब मैं सही बोल रहा हूँ दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग पैदा हुए जपान में एक ऐसा था जिसका नाम था अकीरा कोसायो वाज बॉन विद तू ब्रेन्स जिकार्ता में एक लड़की थी जिसका नाम था जिन ग्रेन हत्ता दो ब्रेन के साथ पैदा हुई थी रिसेंटली दिल्ली में दो इनसान पैदा हुए हैं दे बांड विद टू हार्ट्स दूसरा ब्रेन निकाल सकते हैं क्या डॉक्टर अरे यह कोई सेफटी पेना जो निकाल सकते हैं ब्रेन है उसे निकालने के लिए 35 ल मिलेंगे लेकिन बागी के पाँच तो सुनिए एक काम करते हैं आकाश वाणी में अनॉंस्मेंट करवाते हैं दुरदर्शन में एक चैरिटी शो करवाते हैं वहां बात करेंगे कोई तो पैसा डोनेट करी देगा ना नहीं डॉक्टर अगर बाहर के लोगों को ये बात पता चली तो मेरा बेटा म्यूजियम का पुतला बन जाएगा और एक बाप ऐसा नहीं बरदाश्ट कर पाएगा हम चलते हैं अच्छा डॉक्टर हाँ बोलो प्रभू ये बताएए मेरे बेटी का ब्रेन का चेंज ओवर कब होगा जब उसने कहा था कि स्कूल जाओंगा और फिर जाने से मना कर दिया उस दर्मयान क्या-क्या हुआ था वो बताओ डॉक्टर मेरे घर के बगल में एक बहुत बड़ी मस्जिद है जहां से पांचों वक्त नमाज पढ़ने की आवाज आती है जिससे सुनकर वो बदल जाता है हाँ डॉक्टर स्कूल की घंटी बजी और अचानक सिव बदल किया जब कभी तेज तेज आवाज आती है ना तब नॉर्मल परसन भी जल्दी से इरिटेट हो जाता है मेंटली डिस्टरब हो जाता है तो अजीब सब बरताव करने लगता है लेकिन यह अबनॉर्मल बच्चा है जब कभी यह तेज आवाज सुनता है ब्रेन के अंदर प्रक्ट्वेशन पैदा होने लग जाती है एक ब्रेन डाड़ी हम यहां क्या कर रहे हैं डॉक्टर बदल गया इस इस ब्रेन में जो कुछ भी स्टोर्ड है वो इस ब्रेन को पता नहीं है और ठीक आसी जो इसमें स्टोर्ड है वो इस ब्रेन को नहीं पता डाड़ी आप कमपाउंडर से क्यों बात कर रहे हैं अरे बाप रे बेटर आज़े बेटा प्रभु भाई बच्चे का नाम क्या है अभी राम अगर आप दुनिया वालों को इसके पास दो ब्रेने बताते हो या नहीं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन इसके दो ब्रेन है ये बात इसको बताओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी बल् यहां आइञा है यहां मेरा नाम राम हैं पता है डाड़ी होस्पिटल में डॉक्टर ने यही कहा था नाम कमाल है आइंस्टाइन जैसा अब बेंहें हाँ डाड़ी मेरा नाम राम है राम तेरी एसी कि तैसी अरे बापरे फिर ब्रेंड शिफ्ट हो गया मतलब घर शिफ्ट हम कहां जा रहे हैं डाड़ी पहले ये पता लगाना पड़ेगा कि इस समय ये अभी है या राम ये बताओ चंद्रमा के उपर पहले कौन गया था नील अच्छी बात है इसका मतलब ये राम है मुझे कुरता और पैजामा पसंद है क्या बात है अच्छा राम जब तू है तो तू अपनी पसंद के कपड़े पहले जब अभी है तो अभी के कपड़े पहले मुझे जीन्स पसंद है ओहो दोनों की पसंद एक जैसी हो गई मुझ इस बारे में अपने डैडी को नहीं, अपने भाई को बताना चाहिए, तेरे साथ ही रहता है ना वो, उधर देख, ब्लैक बोर्ड पर लिख कि तु कहां जा रहा है, क्या कर रहा है, कहां गूम रहा है, किस से बातें कर रहा है, सारी बातें ब्लैक बोर्ड पर लिख दे, राम स्टेडी यह तो बहुत बड़ा आइंस्टाइन बनने वाला है यह क्या आज कल आप दुनों ब्लैक बोर्ड परकर ज्यादा ही लिख रहे हो अरे पागल टेक्नोलोजी बढ़ गई है ना इसलिए मैंने बोर्ड खरीद कर दिया है राम के ब्रेन में क्या चल रहा है वो सेल्फ कि अगर अगर शाउंड प्लूशन से दूर रखने के लिए पूरी दुनिया जागरूख हो रही है जिसके लिए शिविर भी लगाय जा रहे है और इसी सिटी में मेरा साउंड प्रूफ घर मेरे घर मेरी माँ पूजा भी बगर साउंड के करती है और मेरे पिता जी बगर साउंड के गानों को खूब इंज्वाय करते है और मेरे घर की डोर बिल भी बगर साउंड की है घर पे राम जी है क्या पंडित जी ने आपके लिए प्रसाद बिजवाया है अर घर में आपकी की बेटे जैसा एक बेटा होना चाहिए ऐसा बेटा पैदा किया तुने ऐसा गुंडा बेटा किसी के घर में नहीं होना चाहिए मेरी बेहन के साथ उसने इसकी बेहन की शादी करवा लड़की से लड़की की शादी कैसे हो सकती है अरे प्रभा राम उठाए कि अभी उठाए उसके रूम से तो धुआ निकल रहा है कमरे का धुआ अगर धूब बत्ती का है तो वो राम है और अगर सिगरेट का है तो वो अभी है अरे ये क्या तूने तो इसकी मुझे निकाल दी पुरी इंडिया में मुझें सिफ नत्थुलाल की ही मशूर है दाड़ी लास्ट पंच बोलिये न मैंने अपने बेटे को हॉरलिक्स या बूस्ट पिला कर बढ़ा नहीं किया हिम्मत का डोस दे कर बढ़ा किया है ओके उसकी ब्रश इसकी ब्रश कुछ पल्ले पड़ा इसका साबू न लग अब समझ में आया पर शरीर से ये दोनो एक ही है आपको ये बात कब समझ में आएगी अरे पागल है न ये आयएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए इयर पॉज्ट यह क्या नाटक है तुम्हारा ने मुझे अपना टाइम टेबल दिया था ओफिस से फ्री होने के बाद उसे प्रवचर में जाना है फिर अभी के प्रोग्राम का क्या होगा sr कमाल होगा सर आपने जो शेयर खरीदने को बोला, उस शेयर के रेट बढ़ते जारहें उनके भी रेट बढ़ते ही जा रहे है onsr इस एथ ही रात को साड़े नौ बजे फोन करके तूने हमको बुलाया था अरे अभी वो गुंडे इन लड़कियों को टीज करकर के बहुत परेशान कर रहे हैं क्यों भे हमारे बजट में लाख रुपए का आईफोन आएगा क्या हजार रुपए के अंदर चाइना वाले सेम कॉलिटी देते हैं और तुमने चाइना की लड़कियों की बेज़ती की गलती कर दी तुमने कल आ जाओ देखता हूं तुम्हें आई लव चाइना आई हेट चाइना ये चाइना के सामानों की वज़ा से हमारे देश की आर्थिक सती खराब हो रही है बट लड़कियों की बेज़ती करना घलत बात है आई विल कॉल दा शी टीम क्या होता है मतलब नुमार पी अरे जग्डा क्यों करना दोस्तो अहंसा पर्मो धर्मा जग्डा करने से तुम्हें क्या हासिल होगा दोस्तो क्यों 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 क्या है हुआ है क्यों वाइब क्यों क्यों सब कुछ चैंज हो गया है तुम सब यहां लड़कियों को छेड़ने के लिए आए था ना बिना छेड़े क्यों जा रहे हैं तुमने जगडा करने से मना किया था था अगर एक बढ़ मैंने फाइट के लिए सोच लिया तो जब तक मैं किसी के दुलाई नहीं करता मुझे चैं तो यहां लड़किश पाइट से इस प्राइट से आएट को फाइटस आएट से दिए करता मुझे किसा है नहीं तुमने करता मुझें लुएाप्ट ए्याप्भाइद टुरुष एल! कि और छियंग है, रुछ जो जो प्रिबों तुछसा नाओ, नुछसा एर लुछसा है. माइक्रोसॉफ्ट के जमाने में टाइप राइटर से कोई टाइपिंग करता है क्या चलो फेस टू फेस बात कर लेते हैं प्यारे नर्सिम्हा रेडडी जी मेरे दादा जी हजार वोट से हार गए और मेरे पिता जी एक वोट से हार गए उनका बैड लग था आज मैं इलेक्श में खड़ा होना चाहरा हूं और ऐसे टाइम पर आप जो है कि मुझे विलन बना कर अखबारों में बड़े बड़े अक्षरों में आर्टिकल प्रिपार कर रहे हैं गुंडागर्दी मेरी पहली बीवी थी बोर हो गया था उससे राजनेती मेरी दूसरी बीवी है हासिल करन चाहता हूं असेंबली में शपत लेना चाहता हूं स्रिच ना लगता है इसके कानपुर में हरताल चल्रा राए बेटा चल्टा रहे हो जोड़ दो इसे प्लीज अर्टिकल पडल कर लिगोंगा से बेटा तरी बेटी आज पचकाई नर्सिमा रेड़ी आगे से ऐसी गलती मत करना प्लास्टिक का धंदा करता हूं तो मैं बहुत बड़ा विलेन बन गया जानता इसकी उमर कितनी है पूरे सौ साल अपने आर्टिकल को इस प्लास्टिक से कवर कर याद रखो मेरे भाई प्रित्वी सूर्य के आगे पीछे घूमती है और प्रित्वी पर इंसान वहम औ और डर के आगे पीछे घूमता है भारत में शेरों की जनसंक्या खत्म हो रही है यह सोचकर जनता बहुत दुखी है डोंट डिस्टब लायन्स यह पूरा सिटी मेरा फॉरेस्ट है और मैं यहां का किंग हूं पपा आपकी बढ़ी मूर्ती बिठाने का प्लान था लेकिन मे मेरे पिता शंकर राव जी ने आपके पिता जी का भी नाम है पैसे नहीं दिये इसलिए आपको इतने महीं एड़ेस्ट करना होगा एड़ेस्ट तो कर लेंगे ना अरे तु क्या कर रहे तुझे पता है ना तेरा दिमाग तो खराब में हुआ ना एक कुडे वली सी प्यार करेगा तु मेरी आखों से देखना यार तेरी तो यह हार्ट में लागिन हो गई है यही तुम्हारी बाबी है सुनिया जी डाल दू ना आपका तो दो अरे बाबरी एप्याãyपी ना अरे टेरिसा कितार कितार चाहिए लेकिन कम से कम एक घंटा मदर तेरीसा कितार जीना चाहिए आयां वनार मदर टेरीसा क्या भात नमस्ते, लेट्स गो अब क्या बोलती हो ने ना, अभी सर की लवर बन सकती है ना ये गुरू है मा, गुरू पिता है बाप को दूसरे नंबर पर क्यों रखा है, मुझे आज तक समझ में ये लेकिन मैं पेले नंबर पर रहूँगा बाप के सिगार पीने गा टाइम हो गया सुप्रभाद पिताश्री अरे बापरे, हम तुम्हेरे जिसे खतरना कादमे के, बाप कईसे हो सकते है सिगार पीजे पिताजी पीना पड़ेगा, पीना ही पड़ेगा उसके पिताजी के आखे तुमको दी गई है, वो तुम्हे अपने पिताजी को देख रहा है अगर तुमने अभी सिगार नहीं प्याना तो उसको लगेगा कि तुम उसके पिता का अपमान कर रहे हो फिर वो तुमको मार भी सकता है आज तक ससुराम बेड़ी सिग्रेट चुए तक नहीं इस सिगार पिला रहा है पिताजी के लिए ब्रेकफर्स्ट जल्दी तयार करो देनागराजी इस सब कईसा खाना है यार और आदमी के खाने बास्ते पूरी तरकारी जल्ले भी रखो यार रहे हम प्यूर वेजिटेरियन है धरम नस्ट करवावगे का आँ अरे भाई चुप रहो और खालो पिताजी आपकी गर्ल्फ्रेंड्स आई है अरे पिताजी मिनरल वाटर नहीं पीते हैं तो क्या पीते हैं तो मेरी गर्फ्रेंड सरजना और हमरी गर्फ्रेंड ताडिका छी आपकी आँखें अखें हर चीज क्याप्चर कर रहे हैं आपका टेस्ट बहुत टेस्टी है डैडी रिकाहे का टेस्ट हाई राम मुझे तुमारा पूरा बाइपिक पता है मेरे सब फ्रेंड्शिप करोगे ना सॉरी मैं लड़कियों से फ्रेंड्शिप नहीं करता हम एक्स्क्यूज मी अब अभी की शराब चुड़वा दीजए हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है मेरी हेल्थ के लिए हम हम संदात्मों अरे राजा बावु की गोविंदा की तरह कितने भेज बदल रही है संकी कही की अगर तुमसे शादी की ना तो सिर्फ एक घंटा घर ग्रियसी में बिताएगी हाई डूड एल्च, रहे अरे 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 इस तब ब श्रॉड अरे यह सब प्रेंड वीड़ définही अरे अरे यह हमारे घर का होम थिएटर नहीं है अर्मेर फाल चीनेमा का थिएटर है और मैंइ इसका मैंजर हूह यह बड़व गए यह वही है ना वो फेस्बूक फ्रेंड थी और पर्सों इंस्टाग्रम फ्रेंड थी और आज ट्वीचर फ्रेंड यह बता तु जो स्मार्ट फोन खरिदने के लिए पैसे मांगता है कहीं इनी सब लाकर तो नहीं खर्च करता है चक्कर क्या है अब हैपी फादर्स दे डैड गिव में फ्लाइंग हग एग अज फादर्स दे कहा है जिसके फादर होते है उसके लिए रोज फादर्स दे होता है यह किसने बोला अब यसले इनकाली निकालिये पैसे पैसे ईीखको प्यार हो गाया बताओ यार एक लड़की की प्यार में इनसन पढ़ गया तो दिमाग काम करना बंद कर देता है राम को यह बात पता है जो भी मैंटर होता है मैं फिली को Sun पहले मैं तुझे एक इंपोर्टेंट बात बताता हूं क्या बताना चाहते हैं तू ज़रा स्क्रीन की तरफ देख पिता जी बोलना मैंने आज एक बहुत बड़ा फैसला लिया है वो क्या है आपको सुनके आश्यरे होगा इस दुनिया में सौ में से नब्बे लोग शादी करके फास चुके हैं उनके जीवन का कोई उदेश यही नहीं है और जो दस परसेंट लोग बचे उनमें से अब्दु जोड़ा तो गौतम बुद्ध बन गए नरेंद्र ने घर छोड़ा तो विवेका नंद बन गए तो मैंने यह सोचा है पिताजी मैं हिमाले पे चला जाता हूं वहां गुरुकुल इस्थापित करूँगा अपना जीवन अध्यात्म की सेवा में गुजारूँगा ब्रमच् आप मुझे मत दीजिए मैं बता दे रहा हूं सिर्फ ब्रेन उसका है टोटल बॉड़ी मेरी है और इस की ऐसी की तैसी अभी बताता हूं मैं ए राम ब्रमचारी बनके जीना कोई जीना है क्या यार मेरी गल्फ्रेंड रोज एक घंटे के लिए मदर तेरेसा बन जाती है और जीवन में तीन अक्षर होते हैं मेरे भाई देख मेरी बात सुन तु मेरा प्यारा भाई है मैं जानता हूं तु मेरी बात मानेगा तू मेरी बात सुन ब्रमचार का पालन कर मेरे भाई हमारे लिए अच्छा रहेगा अबे मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं याडी देखो इसे बखेल देता है लेकिन एसा बहुत कम होता है अकथर तो तो तू जीते हुए मैच को भी हरा देता है तूम में कुछ प्राबलम तो है यू हार उन्फिट भाव क्रिकेट और भाव मैं उसका मॉडल कर दूगा यह सब दूनिया में अक्सर लोगों के दुश्मन बाहर होते है पर यह तो खुद का ही दुश्मन बनता जा रहा है इसका मुझे डर लग रहा है यह तो खुद कहीं है और ये अलगतरी किसे सोच रहा है पता नहीं दोनों की सोच कब एक होगी मेरे बाप को जो डर था वो सच हुआ आज वो ही मेरा सबसे बड़ा शक्त्र हो जब हम आखें बंद करके किसी के बारे में सोचते हैं तो जो कुछ भी हमें दिखता है वही हमारा फेवरेट होता है आप सब आखें बंद कर लीजिए प्रभू मेरी बेटी ही मेरी फेवरेट है येस चेरंची भी मेरा फेवरेट येही मेरी फेवरेट है तु बले ही मेरा पीज़ा करना छोड़ दे लेकिन जब तक मेरे सीने में जान है तुझे भगा भगा के मारूँगा येस जूनियर एंटी आर ही मेरा फेवरेट है प्रभाज मेरे फेवरेट है महिश बाबू मेरे फेवरेट है जोटा भी मेरा फेवरेट है हाई अंकल मेरा फ्यूचर दामाद ट्राइकलोजिस्ट और वेंट्रिक्लर स्पेशलिस्ट मतलब यत्ता है कि अब कमाई ही कमाई होगी बेटा यू आर 99% सेलेक्टेड गांग्राचुलेशन यह वाट इस एक्स्टा एलिमेंट देखिया अंकल रिदिक रॉशन की तरह मेरे भी हाथ में छह उगलिया है क्योंकि बेटा तुमारे एक्स्टा फिंगर है वाट मेरी बेटी को कोई भी एक्स्टा चीज या किसी भी चीज की कमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए हर अंग परफेक्ट होना चाहिए अगर किसी आदमी के कोई एक्स्टा अंग है तो इसकी शादी उससे नहीं होगी हमारी यह दॉक्टर फेमिली ने मिल के यही डिसाइड किया है ना अरे बेटा यह पीने की आदत तुने मुझे क्यों लगा दी अगर आपको पीने की आदत नहीं होती तो आप मेरे क्लास के नहीं होते इसलिए मैंने आपको पीने की आदत लगाई जिससे मैं दारू लेकर आँ तो सोड़ा लेके आओ तू सही कह रहा है पी कर बाहर गये तो ड्रंक एंड ड्राइब में पुलिस पकड़ लेगी इसलिए घरी सेफ है आज दिल्ली के लाल किले पर प्रधान मंत्री जे ने द्वजा रोहन किया सर सर हम भी द्वजा रोहन कर देते हैं तेरा नाम क्या है पंकज सर पंकज नहीं रे पंकज अब जल जंडा फैराते हैं कि अबाद है वाई क्या बाद है ओध बड़ी आवट निया इसमाइब इसलिए अच्छा मधिए अच्छा फोड़ोर है भाई कि अब दारू पीकर तु जंडा फैराता है कोई मुझे पॉइंट आउट करे तुम्हें उसका हैंड आउट कर देता हूं साउंड पोल्यूशन बॉडी को निकाल तुमने शर्पत पीकर जंडा नहीं फैराया है तुमने दारू पीकर जंडा फैराया है नो टिकेट पार्टी तिकट की बातगार रहे थे तुम तुम ओफिस में खुज भी नहीं सकते सब तेरी वज़ा से तु पंका जम नहीं पंका जाये मेरा स्क्रैप है तिरे घटिया आइडिया से मेरा सपना विखर गया चूर चूर हो गया अब मैं तुझे चूर चूर कर दूगा पिता जी कोई भी पार्टी मुझे टिकेट देने से सौफ बना कर रही है और ब्रामण आदमे का श्राप खाली नहीं जागा रहे गगन बिहारी के जंटा फैरानी की वज़े से पुरी देश में हंगामा खड़ा हो गया है जंता में आक्रोश है उनकी मांग की से देश से ब बाहत इखाला जा रहा है यह फिदा जी मुझे नगर बहिसकार किया जा रहा है बस नगर बहिसकार तुमको तो सलाथ देश से बहिसकार कर देना चाहिए अरे जाते जाते रात करेगा का मिस्यो पापा अवे का है का पापा अरे अब तो हम नाचेंगे अब अब श्री राम भी अपने पिता जी को छोड़कर वन में चले गए थे लेकिन मैं अपने बाप को नहीं छोड़ने वाला है यह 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 वैसे तुम्हारी लवर है कौन? हैपी कौन मैं? नाम तो तुम्हारा है तुम्हें हैपी मैं रखुँगा फ्लाइंग हग दे रहा हूं तुम्हें ले लो यह इस वख तुम्हारा फिगर 36 26 36 इन फ्यूचर 42 32 42 उसके बाद भी तुम्हारे लिए मेरा यह प्यार एक इंच भी कम नहीं होगा एई लव एट फर्स साइट को मैंनी मानती हूँ लव एट फर्स साइट नहीं मानती क्या? श्ये बेप्स, बच्चा जन्म लेती ही सबसे पहले किसी देखता है मा को तो इसलिए वह बच्चा अपनी मा से बहुत प्यार करता है यह लव लाइफ लॉग होता है तो फिर यह लव एट फर्स साइट की फिजिक्स कमस्ट्री तुम क्यों नहीं समझती? सॉरी मुझे लव में बिलकुल इंट्रेस नहीं है हलो हैपी प्यार को जो नहीं मानता वो इंसान नहीं होता यह किसे ने कह था? मदर टेरेसा और वो तुमारी आइडियल है ना? नहें डिदी ऐसा मद करना येस । आइम वन आर मदर्टेरेसा अच्छा मै वान आर प्यार करूँगी इस one hour प्यार को अपने हाठ में fix deposit कर लो अपने हाठ पे मेरा नाम हमेशा के लिए लिख लो हाँ हाँ शादी की बाद अपने वाइफ के साथ फर्स नाइट पे चिचचच तो करोगे न तब बताना happy मतलब Miss Universe ने one hour love किया था मेरे साथ अच्छा अगर तुम्हें लड़की हुई तो उस लड़की का नाम happy मतलब मेरे नाम से रखना क्यों जी happy मतलब मैडम जी सिफ एक घंटा ही प्यार करेंगी हाँ यस one hour और ये one hour lifelong तो हो सकता है न अच्छा तो ठीक है इस one hour के प्लैन में स्माल सा चेंज है वण आवर के लिए रोम बुक करूँगा मतलब एसी एटीन पे रहेगा हाँ फिर लाइट भी आफ कर दूँगा और फिर क्या आरे तुम लोगों का नाटक है हाँ तु क्या एक घंड़ा प्यार करने की बात कर रही है तुम लोगों को इसके बारे में पता नहीं है समझी ना बुसाया ना तो कुछ भी कर देगा तैयार है ना है पी ज़्यादा नाटक मत कर वरना मैं तेरे बारे में हेमा को बता दूँगी हेमा? वो कौन है? हेमा, डॉक्टर हेमा बताओ बेटी, तुमको क्या प्रॉबलम है? मुझे सर्प्राइस पसंदे डॉक्टर मेरी बॉइफ्रेंड ने मुझे ऐसी सर्प्राइस कर दिया घर में बताओंगी तो गढ़बढ हो जाएगी क्या आप कम कर सकते डॉक्टर? अरे ये हेमा, इसे घुमा कर कुछ भी कम कर सकता है अरे परसो तो मैंने इससे ट्रम्प का बुखार कम कर दिया था हाँ? एक चैनल के लाइफ शो की, मैंने इससे आवाज बंद कर दी थी अच्छा बताओ, कौन सा महिना है? साथवा महिना चल रहा है जरा आप देखकर बताओ सर्प्राइज, पांचवा महिना हो गया, डॉक्टर अच्छा, आप बताओ सर्प्राइज, तीसरे महिने पर, डॉक्टर अब बताओ, कितने महिने कम हो गया सर्प्राइज, साइज जीरो सर्प्राइज, इसे घुमा कर मैं कुछ भी हासिल कर सकता हूँ कट इट, शॉट ओके पापा कैसा रहा हमारा एड? बहुत ही अच्छा पापा, सूपर आपने सच में बहुत अच्छा किया पापा यह आपकी बेटी है? अरे यह मेरी बेटी नहीं है, सुनो तु प्यार से मुझे पापा पापा कहती है तो सब लोग समझेंगे के तु सच में मेरी बेटी है अब ऐसा नहीं बोलना ठीक है बापा ठीक है, जैसे राहूल द्रवीड रन आउट नहीं होता है उसी तरह हमारा आट हर थियाटर में दिखना चाहिए जिससे पेशेंट हमारे क्लिनिक में आए ओके पापा ठीक क्यूं फोन कर रही है मामा जी अमान हैपी मतलब क्या सच में तुम्हें मतलब नहीं पता है या ऐसे ही पूछा सच में नहीं पता मुझे मतलब तुम्हें हमारी हैपी से प्यार नहीं है अच्छ तो यह अभी नहीं किया होगा यह भारत देश मेरी मात्र भूमी है सारे भारतिया मेरे भाई बहन है I love India only Not happy राम, इस महने की पंदरा तारीक को आप मोह माया का त्याग करके सन्यासी जीवन स्विकार करेंगे धन्यवाद ये तो सन्यास ले रहा है लड़का बहुत अचा है पापा तुम कोजा, आपकी बेटी को समझा गया सुनिये जी, कहां जा रहे हो किसके लिए जा रहे हो, कब आओगे राद को क्या बनाओ ऐसे हजारो सावाल पूछ लेती गुस्से में आकर वास को डिगामागर रुख जाते तो He would not have created history अरे वो तो जो हुआ सो हुआ लेकिन मेरी हैपी कभी जूट नहीं बोलती जरूर तुम्हारे अंदर कुछ ने कुछ खोट है ये बहुत अच्छे वेखती है अनमान जैसे हैं वापी कहीं का तुम नीच हो, चला जा यहां से हैपी यहां तक मैं उसको समझ पा रहा हूँ उसकी नजर में दुनिया के हर लड़की मा है ममा जी ट्रम्प एक पत्नीवरता पती हैं लेकिन वो एक रोग है अब यहां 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 आई रूम बुक करने के पूरी तियारी करके आया हूँ देख लो पकरना जरा यहां तुम तो सन्यासी बनने वाले थे यहां अबे कौन है तु तुझे मैं फर्स टाइम देख रहा हूँ फर्स टाइम देख रहा है तु मुझे बोला था ना मामा जी यह बहुत ही डेंजरस है मैं उससे जादा डेंजरस हूँ चलो आजा हैपी मैं तुझे नहीं दिख रहा मैंने टीशेट पहनी है लेकिन मैं टीफिन बॉक्स में बंद बॉम की तरह हूँ अगर मुझे घुस्सा आ गया ना तो उसे कंट्रोल करने के लिए छे कंट्री के आर्मी भी कम पड़ जाएगी मर्डर करना मेरे लिए मैगी और नूडल से जाधा इजी है देखना चाहता है तुझ पैग नहीं सिक्स ग्लास पिताओ मैं और दिखता नहीं अगर तुपीछा करेगा तो तुझे धंकाऊंगा और अगर चुएगा तो तुझे काट डालूगा ओवर यही यही दर तुम मेंटेन रखना मेंटेनेंस चार्जस तो नहीं लेंगे ना तो चलिए एक डील करें से जब तक आप हैपी को टच नहीं करेंगे तब तक मैं भी तुमने मुझे को बुलाया है तुमने मुझे को बुलाया यही दारू पीकर तु जंड़ा पहराता है उसके बाद पता नहीं कौन था वो मेरे जंड़ा पहराते ही उसने वीडियो बनाकर फेस्बुक पर अपलोट कर दिया मुझे और मेरी थ्री जनरेशन ड्रीम को खत्म कर दिया और मुझे नगर बहिशकार कर दिया उसकी वज़ा से मेरा असेम्बली मिस हो गया एक लिया ना कैसे मारा इसे अब जसने मेरा वीडियो निकाल कर वाइरल किया और जो भी उसे मारेगा मैं उसे मले पनाऊंगा एमपी बनाऊंगा मिनिस्टर बनाऊंगा ओपन आफवार मैं प्रभाज सिंग साहू शिक्षा मंतरी की शपत लेता हूं मैं विंकटेश मंतरीपत की शपत लेता हूं मैं गीता सिंग खादे मंत्री पद की शपत लेती हूं मैं फाइनेंस मिनिश्टर के पद की शपत लेता हूं हम उसको मार देंगे भाई इस शेर को गुस्सा आया है अब ये अपने शिकार को भगा भगा कर तडपा तडपा कर मारेगा समाचार सुनाने वाला है आपका प्यारा अभी और समाचार सुनने वाला है हमारा प्यारा हेमा तो आज क्या मुखे समाचार इस प्रकार है कि प्यारे हेमा जी की वाइफ मेरे साथ यानी सब के प्यारे अभी के साथ नैन मटककर करने वाली हैं प्यार से मेरी वाइप से नैन मतक का तेरे कदमों में सारी दुनिया बस मुझे यही चाहिए तेरे कदमों में सारी दुनिया बस मुझे यही चाहिए और बता तुझे क्या चाहिए कपड़े सीने की मशीन, एक आम कपेड, एक लोटा अबीडी का बंडल और एक चार पाई, उस पर बिस्तर और साथ में एक रजाई, क्या बात करें तु इससे, बाबु ने मुझसे कहा कि वो मुझे 90% डिसकाउंट दिलाएगा, क्या ये, कोई ओफर देगा तो ये पती को पटाया और आंटी ने हस्बें को तो इस तरह की कोई परशानी ही नहीं होती है, फूरस अईडिया आज मैं इस किताब की किसम खंख के कहता हूं, हर नौजवान की जिंदगी में एक आंटी होझाई, होझायी ँचाहिए, आंटी होझायी, अंह, आंटी लॉंड्री है, अम्मा होता है और आ से ही आंटी होती हैं, अम्मा तो थोड़ा सिखा पाती है, लेकिन आंटी सब कुछ सिखाती है, मुझे हमेशा से डाउट रहा है, इन लेखों को ने लड़कियों की तो तारीफ की, लेकिन आंटीों को भूल गया है, आज की ये लड़कियां कल की आंटी ह यह सब तुम जैसों की वज़े से बेटा मैं ओल इंडिया आंटी संग की अध्यक्ष होने के लाते वादा करती हूं कि मैं तुम्हारी शादी कर रहाऊगी देखती हूं कौन तुम्हे अलग करता है आप सभी आंटी लोगों को नमस्कार अब आप लोग ही इससे बोलिये कि ये लड़का मेरी पत्नी को छोड़ दे मैं वादा करता हूं तीन जगों की जाइदा आथ पत्नी के नाम कर दूगा प्लीज बिल्कुल नहीं अब इनकी शादी होकर रहेगी अभी तेरे आगे हाथ ज छॉपिंग भी कर ली तो मोरतों में यह टेलेंट कमाल आप अब आप यह अब मादर टरेसा तो एक गंड़े करोंगी ओहो सिर्फ एक गंड़े में तुम चाहिए पाओगी एक मंथ ट्रवल करो मेरे साथ समझ में आ तो ठीक है नहीं तो कट कर देना सोचती हूं तच्छ में मेरा प्यार मेरे करीब आ रहा था लेकिन करीब आने से पहले ही उसने सन्यास ले लिया क्रुछ प्यार रहा था व्यार ठीक है आखिर इतनी जल्दबाजी क्या है? जल्दबाजी? अरे बालक, तुम तो अभी सन्यासी बनने वाले हो ना? ओ... और फिर उसके बाद? और फिर उसके बाद कल सुबह तुम हिमाले के मानसुरोवर की गोद तक पैदल जाओगे. तारी विवस्ता हो गई है. इसे देना? मैं एक सवाल पूछता हूँ. आप उसका जवाब दीजिएगा. सवाल तो कोई भी मुझसे पूछ सकता है. बोलो क्या पूछना है? भगवान ने आपको आखे क्यों दी? देखने के लिए. और मूँ क्यों बोलो? बात करने के लिए. इग्जाक्ली. तो इसका सीधा सा अर्थ ये है कि भगवान हमें हर चीज उपियोग के लिए देते हैं. बिना उपियोग के कोई चीज नहीं देते हैं. गॉट इट? सो भगवान के कितने सारी बीवियां और कितने सारे बच्चे थे. तो हम सन्यासी क्यों बने बोलो? कितने प्रवचन करने वाले बाबाओं की शादियां हो चुकी हैं. और आप लोग सन्यासी बनकर प्रमचर का पालन करने जा रहे हो. ने, ने, मेरा कहना है छोड़िए ये सब. संध्या वंदना में संध्या है. और पढ़ाई में जो वेध है, वेधा है. वेध से पदमासन जो करते हैं, उसमें पदमा है. लेकिन तुमारी लाइफ में क्या है? बताओ ना क्या है. सिर्फ सून निया. अरे यार, अब डेट हो जाओ दोस्तों. नहीं चाहिए. नहीं चाहिए. नहीं चाहिए. नहीं चाहिए, डाड़ी. भाई, इसी ने फेस्बूक में आपका वीडियो लोड किया था, कौन सा मंत्री बनाएगा है? यही है. भाई, यही है जिसने आपको फेस्बूक पे वीडियो डाला था. यह स्रिजना, सुन रही हो ना? सर, आई-पी एड्रेस से उसको ढूंड सकते हैं. मैं उसको पकड़ के रहूंगा. डाड़ी. क्या हुआ? रात को वो तेरे सपने में आता है क्या? मुझे तो वो दिन में भी आता है. देश को सरकार देखती है, और उसे तेरे डैडी देख लेंगे. कल तेरे डैडी को और उसके डैडी को कैसे भी करके मैं मिलवा दूंगा हैपी. मेरे जीजाजी क्लास हैं, उनके सामने सब फ्लॉप हैं. उन दोनों में जहगड़ा होगा और मेरा उससे पीछा छुट जाएगा. मेरे बेटी को यही मुझ से दूर करेंगा. मिस्टर सुर। आई एम सर्जन. यह सर्जन. यह सर्जन. पता है, sir. तेरे दिमांग में जो प्यार का भूथ घुषा उसे अब भी निकालता हूं मैं. Okay, sir. अब सिर्व मुझे ही मुझे देखता जातू. मेरा अलवा किसी पर नजर मत रख अब तु मेरी बेटी को भूल रहा है भूल गया भूल गया भूल गया भूल गया भूल गया भूल गया यस यस स्लोली जोली ओपन यूर इस I like that auntie लुका Danny अब तु सब कुछ भूल रहा है पुझर समक्हेन सब कुछ भूल रहा है. मुल भूली मुझा थे नियर खुए उपन गाय सब कुछ भूल गया सब कुछ भूल गया सर क्या से यस स्लोली ओपन केर राइज आहाला, पैर यह रहा अब तेरी नजार सिर्फ मुझ पर ही होनी चाहिए देख रहा है, मुझे देख रहा है, मुझे देख रहा है Yes! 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 Slowly open your eyes I love happy uncle I love happy अब ये कौन है? तू तो साइकेटिस्ट को भी पागाल कर देगा वे? अरे हे मा! अरे मैं भी तो उसी की वज़ह से यहां पर अपना इलाज करवा रहा हूं डॉक्टर ससुर जी, हम लोग चर्च में शादी कर लेंगे क्यों बेटा, तेरा स्टेटस देख और मेरा स्टेटस देख ससुर जी, आपका स्टेटस का है मुझे नहीं पता लेकिन मेरा मुझे पता है, आइम यूजिंग वाटसप अंकल आप बोलो, मैं से खतम कर दोगी क्या बाते जीरो साइज हिरो इन, तु इसको मारेगी तु इसको मारेगी स्टेटस की बात कर रहा है, स्टेटस की वैसे नहाना, लास्ट पंच बोल पागल फैमिली है, इनके लिए पंच बेस्ट करूँ सही कहा यह बगवान प्रभुदास, गो टू क्राइंग रूम बेबी क्या लिखाए यूथ आइकन अभी राम? यह पापी यूथ आइकन कैसे बन गया? इस रोक्टर, आप कुछ भी करिये लेगे मेरे बच्ची को बचा लेजी ओके-ओके, शी इस ओके फ्रफ वरी इमर्जन्सी है, इससे आए सी को शीफ्ट करो आप दोला काउंटर में जमा कर देजी, हम ऑप्रेशीन शुरू करते हैं कैश मेरे बटी लेकर आ रहे हैं आप प्लीज मेरी बच्ची का ट्रीटमेंट स्टार्ट करें देखिया मैं ऐसा नहीं कर सकते मैं इस मेरी बास समझने के कुशिश कीजिए हम ऐसा नहीं कर सकते हैं, आप डॉक्टर से बात कर लिए प्लीज मैं, प्लीज बेटी, बेटी डॉक्टर, डॉक्टर अरे सुनिये ची, सुनिये ये लो पैसे, टीटमेंग शुरू करो डॉक्टर देखिये न, खबराइए मन, सब ठीक हो दोन कोई जली करें कुछ, कुछ करें बेटा ठीक है डॉक्टर सॉरी मैडम, आपने आने में देर कर दी मेटा, मेटा मेटा बेटी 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 आप लोग करें मेरी बच्ची की जान ले ले न्यूस चैनल सर, इसके इलाज का सारा खर्च मैं देता हूं क्या आप इसे बचा सकते हैं मरने के बाद कुई जिन्दा कैसे हो सकता है जब ये जिन्दा थी तो क्यों मार डाला इनसे बात क्या करना सर छोटी बच्ची थी मीडिया आ गई, मैं उन्हें बताता हूं मेरी बेटी को मार डाला होस्पीटल को सीज करो आप बोलो तो होस्पीटल को गिरा देते हैं भाई जो बच्ची इस दुनिया से चली गई, वो ऐसा करने से आ जाएगी क्या आज इन्होंने अपनी बच्ची खोई है इस देश में ना जानी कितने लोग हैं जो इलाज ना होने से अपनों को खो देते हैं तो क्या करें सर मेरे पास इसका एक सेलूशन है क्या वो दिल्ली तक पहुच पाएगा इसके लिए में क्या करना होगा सर EMI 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 Yes EMI जब हम एक बाइक खरीदते हैं तो कुस डाउन पेमेंट करके बाकी के पैसों की EMI भरते हैं वैसे ही घर, कार, टीवी, फ्रिज, एसी, फोन यह सारी चीजे, जब आप कही खरीद ने जाते हैं तो इनकी EMI के लिए नगाद款 वाल हैं जिननेख जान नहीं है उनके लिए, उनके लिए had लेकिन जान है उनके लिए कुछ भी नहीं है होना चाहिए इंसुरंस है क्या मेरे पास नहीं है हेल्थ इंशॉरेंस है आपके पास? एक्सपायर हो गया है, तो अब मैं क्या करूँ जान दे दूँ? एक इंसान को जन्म लेने के लिए नौ महीनी लगते हैं, और जान जाने के लिए? सिर्फ कुछ सेकंड्स गलत है यह, एक इंसान जिंदगी और मौत से लड़ रहा हो, तो वो कॉव्मेंट हॉस्पिटल में जाए या प्राइवेट हॉस्पिटल में, इस बारे में सोचता रहता है, सारे हॉस्पिटल एक्वल होने चाहिए मजंसी में, पहले पेमिंट उसके बात ट्रीटमेंट नहीं पहले ट्रीटमेंट उसके बात पेमिंट, अगर वो रिक्षा वाला है, तो बीस महीने में एमाई भरेगा, और अगर सौफवेया इंजीनियर है, तो दो महीने में भरेगा, ऐसी नजाने कितनी स्किम्स पास हुई, तो क्या ये नहीं पास हो सकती, बचाएंगे हम, ऐसी कई सारी जिंदगियां बचाएंगे, टाज महल बनाने वाले शाजा, गोलकुन बनाने वाले कुतुप शाही राजा बड़ी नहीं है, टैक्स भरने वाला हर इंसान बड़ा है, एमाई कॉंसप्ट अच्छा है सर, तार सपा हो या लोग सपा, इस बात को उस जगह पर उठाएं यू था एकॉन ऐसे तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, क्या सच में इसका इतना बड़ा क्यारेक्टर है, बेटी दामाग फिक्स हो गया, हाँ बेटी, अरे उस अभी राम ने सिर्फ हमें ही नहीं नचाया था, पूरे होस्पिटल को नचा दिया, मतलब की जी जाजी फिक् ये वोई आदमी है भाई पिताजी, आपकी आँखों की कसम, उसकी आँखें बंद कर दूँगा इस प्रेस्क्रिप्शन को तो मैंने कहीं देखा है, इस पोस्टर को मैंने कहीं देखा है डॉक्टर, ओ, डॉक्टर ही हमारे सम्धी है, मैं आ रहा हूँ अरे पापरे, तो वो इसका बेटा है, सम्धी जी, सम्धी जी मत बुलाओ, सिर्फ डॉक्टर बुलाओ मुझे, एक लड़का, जिसके पास करोणों की जाएदा थी, लेकिन उसके पास एक एक्स्ता फिंगर होने की वज़ाए से, मैंने वरिष्टा कैंसिल कर दिया, और आरहात थे, जब देवी देवताओं को ये हो सकता है, तो हम इंसानों में क्या बुराई है, चुप करो तुम, आप पहले पीछे मुडिये, आपने बेटे के दो नाम रखे थे, तो दो बार दहिज देने की जरूरत नहीं है, एक ही बार देंगे तो चलेगे, बात को समझो, मेरी प्रोब्लम दहेज नहीं है, ब्रेन है ब्रेन, तुम्हारे बेटे के साथ ब्रेन प्रोब्लम आएगी, लेकिन अभी तक तो ऐसे कोई प्रोब्लम नहीं आई, अरे बोला ना आएगी, नहीं आएगी सर, धरसल बात ये है, अभी आपकी बेटी से प्यार करता है, अच् सब्सक्राइब कि वाल रहे हैं सामा ने तριsınız बर्वльम नहरो और तुम कहरें थेखे प्राबलाम नहीं हैं उसके पास दो प्रहनत इसलिए एग इन मेरी बेटी को प्यार करता के दूसरा प्रें भीलतius लड़की को प्यार करता है अगर सीधे तरगी से समझने की कोशिश करो तो एक टिकेट पर तो शो कैसे देख सकते हो मुझे एक टिकेट पर एक शो ही बहुत है आई रिजेक्ट हिम इस डॉक्टर ने तो अपना फर्मान सुना कर मुझे भी परिशानी में डाल दिया है अभी और राम की ये रास लीला पता नहीं कहाँ अवू हेई फ्रेंड डॉक्टर की बेटी के साथ रिष्टा तै कर दिया कितना देहस मिल रहा है इंगेजमेंट फिक्स कर दिया ना क्या कहा उसे भी प्यार हो गया है तुझे शॉक अब लगा है हम लोग तो कल से ही शॉक में हैं मेरी बीवी को एक सो पांच डिग्री फीवर है बुलाओ बुलाओ हे राम राम को बुलाइए बुलाइए न उसे किसे बुलाओ वो कोई पडोस में थोड़ी रहता है फिर वो तुम्हारे शरीर में है हे राम बाहराना बाहरा बोलाना बाहरा हेलो, इस प्रोजेक्टर ओपरेटर स्पेकिंग, तेरी रील बदल कर उसकी रील डालूंगा तो आएगा पिटा जी, प्यारे बेटे, अब मुझे बताओगे, वो लड़की कौन थी? शर्मो हया कि ये मुस्कराहट भूल कर मुझे बता, वो लड़की कौन है? उसका नाम आश्यरया है आश्यरया, नाम में ही आश्यरय है, कैरेक्टर और भी आश्यरय है, कारेश योगी, करनेश दक्षा, रूपेज अकृष्णा, समेतु, रामा, आपके अंदर मुझे भगवान नजर आ रहे है, मुझे विवेकानन जी नजर आ रहे हैं स्वामी, मुझे तो ये पकोड़े व और भी बोला था, तुने जवाब दिया, I love my India, मैंने सोचा, तो सुधर जाएगा तेरा इंतिजार किया, इंटर में, विंटर सीजन में मैंने प्रपोस किया, तो तुने ही कहा, दुनिया कि सारे लड़किया मेरी बहन है, फिर भी मैंने वेट किया कि कभी तो तुम मेरी फि मैं आपसे हाथ जोड़ता हूं, तुमारो विल कंटिनू थे क्लास, ममी, बेटा उस लड़की को कभी भी मत छोड़ना, ऐसे पपो लोगी हमारे फैमिली में मैंच होते हैं, वो लड़की हमेशा मुझे किस करती रहती थी, और ये बात मैं बर्दाश नहीं कर पा रहा था, इसलिए मैंने सन्यास लेने का फैसला किया, विजय एकादशी को आप सन्यास लेने बाले रहा है, ममी, मेरा राम ब्रह्मचारी बनने जा रहा है, पीटा, शादी के बाद तो ब्रह्मचारी बनना ही है न, अभी कुछ भी मत कहो तुम उससे, बाद में देख लेते हैं, मैड तुम्हें इस ज्रॉंग ट्रेट्मेंट देना पड़ेगा क्या करें बिना बाप की बेटी तुझे क्यूं चाहिए उसकी शहर में बिया फैक्ट्री है अगर दस रुपए खर्च करोगे तो सौ रुपए आएंगे सच कह रहा है तुम और यहां मेरा बुखार ठीक हो गया लेकिन उस अभी का प्यार ची उसे अभी भूलने में ही भलाई है यह रिष्टा फिक्स पिताजी यह बात आप अभी को भी बता दीजिए अभी को बताने के लिए फ्लाइट पकड़कर अमेरिका जाना होगा क्या या शिप से श्री लंका जाना है वो तो तेरे अंदर ही है वो होगा जब आउट तो तू होगा इन स्टार डी टीएस यारी है उस राम ने आपको अपनी घटिया लव स्टोरी बताई या नहीं पहले तो यह बता कि कि créer घटिया लव स्टोरी वोस्त लोव स्टोरी तो है जड़ा याद कर अपने ससुर की शकल प्यार से बोलना तो दूर कभी मुस्कुराता भी नहीं हमेशा बीमार ही लगता है एक नंबर का फंदेबाज है वो हमेशा लोगों की टांग खींचने में लगा रहता है बात करता है डादी अरे बेटा जड़ा इधार राम की लवर कौन है पता है तुझे हम जो बीर पीते हैं उसके फैक्टरी के ओनर की बेटी है सो अपने हाट थीएटर में से अपनी लवर की फिल्म वहां से निकाल दे और आज चर्या की फिल्म को लगा दे डाड़ी मेरा दिल कोई सिनेमा थीएटर नहीं है जो हर वीक लड़कियां बदलता रहे अपने प्यार को कैसे पाना है यह अभी अच्छी तरह से जानता है उस से तुम मैं बताऊंगा आज बू है पानी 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 तो यह सुमींग फूल में क्या कर रही है चलो चलो चलके देख्обы यह राम, अभी, नो, यह तुम्हारी गर्फ्रेंड नहीं है, यह तुम्हारी भाई की गर्फ्रेंड है, हैपी तुम्हारी गर्फ्रेंड है, जो काम करने आये थे, वो करते हैं, करेक्ट, चलो, इसने भी सजयास लेने का फैसला किया है, इसली ही मेरे साथ है यह क्या राम, हमारी फेक लव स्टोरी को तुम्हारे ममी पापा ने पसंद कर लिए फेक लव स्टोरी मतलब अरे राम को तो वेद, पुरान, सन्यासी पसंद है ना हां और इसके डैड को बच्चे बच्चिया फैमिली प्यार ये सब पसंद है सो इसले फेक लब स्टोडी इसने सुनाई और इसके डैड मान गए क्यो राम सही कहा ना राम ने मस्त प्लैन किया है मैं भी सुन रहा हूं अगर ये सच है और तुम्हारी शादी करवा दी तो तो शादी से पहले यूश चले जाएंगे उसके एक महीनी बाद मैं फोन करके सॉरी अंकल मुझे एक एनराइ मिल गया है तो शादी कैंसिल कर दो फिर उसके बाद अशर्या ने मेरे साथ धोका किया है इसलिए मैं इनके साथ जा रहा हूं पिता जी क्यों राम यही प्लैन है न या अब ये तेरी तो राम अगर तु बक्ती चैनल से ऐसा प्लैन बना सकत मैं तो मैं तो मेरा प्लैन देखना बाया शर्या नाइस टू मीट यू उप उस सॉनियासी को तो मैं बताता हूं एदी अ यहां पर फैक्ट्री वाली का क्या हुआ इस यहां शान्नार क्रिक्ट टीम बनाने की कोशिश कर रहा हूं और वह सॉनियासी पनने चला है उसे अभी की पावर दिखाऊंगा, ही जाओं, शाक देने वाला हूं तयार रहना चमक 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 चा, औल ड्रेवल्स अविलिबल, बताईए, आपको वन डे ट्रेवल चाहिए, डे नई ट्रेवल चाहिए, सेवन डेस चाहिए, कौँ सा चाहिए, कोई बात नहीं, ब्रो, मैं भी एक आदमी से इंस्पायर हूं, उसी की तरह मैं भी अपनी जिंदगी में सब छ शुती ड्रेवल्स, कावेरी ड्रेवल्स, रमया ड्रेवल्स, इधर देखो जरा पैसेंजर कौन है ये बताओ, और जरा पैसे की बात कर ले हम मामा, जल्दी फोन उठाओ, बात करनी है, अरे ये क्या, इतनी सारी लड़कियों को लेकर वो अंदर जा रहा है, क्या कहा लड़किया, जरा उस छमक छमक ट्रावस का नमबर तो भेज, मैं भी जरा उससे मिल लेता हूँ, मामा जी, शे, अज़े बखवान, इस सभी ने बहुत बड़ा प्लान किया है, मुझे यहां से निकलना पड़ेगा, रड़कियों ने आज इज़त रख ली, चमक चमक ट्रावस के प्यारे लड़किया, गाल्स, अरे मैं अपना जिसम बेचती हूँ, आत्मा नहीं, लड़का तो भगवान है, आज के बाद मैं भीक मांगूंगे, लेकि ऐसा काम नहीं करूंगी, वो लड़का सच में भगवान है, अच्छा लड़का है वो, अच्छ यह तो बहुत अच्छा लड़का है, सब लड़कियों को बदल कर तुमने मुझे अकेला ट्रेवल बना दिया है, बदमाश कहीं के, अब मेरा क्या होगा, हे गूगल मैप, ब्रह्मचारी मट का लोकेशन बताईए, और राइट, और टेक लेट, ओ इस तरफ जाना है, ठीक ह कौन एरे तू, डिलिवरी में डैनाशॉर की तरह गुछ रहा है, मेरी दूसरी पतनी को मझसे दूर क्यों किया, तूने, दूसरी पतनी कौन है बे, गुंड़ा गरदी मेरी पहली पतनी थी, क्यों किया, यह लगता है, तू मेंटल हॉॉस्पिटल से भागा है, अबे, सुन जरह एक मिट होल्ड कर ना क्या हुआ फ्रेंड बाय आइ चलता हो चला बता अखिर तेरी प्रॉब्लम क्या है अपने डैडी को बाय बोला ना अब मैं उसे गुड़बाय बोलुगा तु है मेरे डैडी के साब त्या करेगा याडी वॉट्से पर लोकेशन भेजा है अपने पिता को बचा सकता है तो बचा लिए पुराना पुल्ग जहां पर शिव का तांडव होता है वहाँ पर तेरे बाप की आज बली चड़ने वाली है हाँ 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 मुट करेज के त про का तंरबबाय चुड़ने के पिता सकता है तो बचलना पिताक का दिषग होता है वाल कि आणस्या था अजिता कि पारें लिए कि याजलोग allein कि अभी यहां पर क्यों आया है मार डाल उसके डैडी को साथ में उसे भी यह बगवान यहां पर यह सब होता है अभी इतना गिर जाएका मैंने सोचा नहीं था कि यह सुन क्या हुआ भाई यह पूजा काफी वाइलेंट है भाई मैं चलता हूं भाई तेरे पिता को मार रहे हैं और तो यहां से जाने की बात कर रहा है मेरे पिताजी को आ तेरे पिता को जलता है पिताजी को आता पिताजी क्पाप पापा मेरा पापा हो दिःा प्लीच अच्छी फिरएबापा को छोड़ो बापा बापा आपको कुछ नहीं होगा। बापा की लिए कैसे रोगा यह अबी देखना पापा को कितना मारा है इन्होंने इन्होंने ही मारा है देख इसने मारा है अबी ऑप इलुँए इसने मारा है देखना भी देख इन्होंने ही मारा है अभी फिनोंने ही मारा है अभी छोलेगा नहीं तुम्हें ये क्भी Podести Drop स्रुजन ना ईससे भाग ना क्या है ? वह बाप इस्हीं का है ना ना That means, I am the greatest son of the world. बोन्रक्ट अगर तुझे कोई प्रोब्लम है, तो अपने डैडी को बताओ ना, मैं तेरा डैडी नहीं, तेरा फ्रेंड हूँ, अगर तु ऐसे रोएगा, तो क्या तेरा ये फ्रेंड्स है पाएगा? ए अभी, देखना पावगों कितना मार रहे हैं सब। एफ़, देखना कितना मार रहे हैं, कितना मार रहे हैं अभी, गौष ऑौष झारो हुआ् पवुआ फिसमरा इसम भार इसम। परणोुआ गौष एलिए्ग रहुआ प्राइब झाल मेरे फ्रेंड को तुमने मारा, आना, अरे मारा बेटा, आहा, आहा, जिन्दा है ये, देख भाई, आदमी चाहे जितना खतरनाक हो उससे पंगा ले लेना, लेकिन कभी भी मेरे बेटे से पंगा मत लेना, क्योंकि उसकी निगाहों में, उसका बाप ही उसके लिए, उसका हीरो है, फ्रेंड, लास्ट पंग सुपब था, चल तो लोगे ना, चल लूँगा, आज आ फ्रेंड, ये इधर क्या कर रहा है, ये प्यार व्यार का चक्कर छोड़कर, कहीं सन्यासी तो नहीं बनने जा रहा है ना, फाणी काई, अभी, तो ये है अभी की गल्फ्रेंड, नमस्कार, तुम नमस्कार कर रहे हो, तुम ठीक तो हो ना, आज कौन सा दिन है पता है तुम्हे, आज का दिन, विक्रम सवुवत के अनुसार बर्शा रितू, दक्षिनायन, श्रमण मास की सब्तमी, स्वाती नक अचा है, बहुत बदलाव आगया तुम्हे, शर्ट पराबर पहनी है, बटन भी सारे लगे हुए है, हैर स्टाइल भी चेंज कर दी, मस्त रहने वाला लड़का आज, देखो तुजरा, फुल स्लीव की शर्ट, वो भी इन करके, क्या कमाल के लग रहे हो, तैंक यू सो मच, मैं तो ना बोल ही नहीं सकती, और मेरे डाड़ी भी तुम्हें पसंद करेंगे, चलो, यह कहां लेके जारी है, मुझे, हर बर्थडे पर एक कॉसली कार या एक कॉसली सेल फोन मांगती थी, लेकिन इस बर्थडे पर इसने मुझसे क्या मांगा पता है, डैड़ी, अपने हॉस्पिटल में अगर किसी के बेटी हुई, तो ट्रीटमेंट फ्री, नो बिल, यह गिफ्ट मांगा इसने, और वो मैंने दे दिया, हैपी, आर यू हैपी, आर यू हैपी, मेरे अंदर आय हुए इस बदलाव के पीछे, एक इंसान है, वो मेरी इंस्पिरीशन है, वही मेरा मोटिवेशन है, और वो इंसान है, अभी राम, हाई, इंसान की जिन्दिगी, रंगी नोट नहीं है, वो अनमोल होती है, इसलिए हम हॉस्पिटल में, एमाई पेमेंट आप्शन लॉंच कर रही है, अभी राम, एसा लग रहा है, आज ही के दिन पैदा हुई हूँ, मेरा खयाल रखोगे ना, पूरी जिन्देगी मुझे प्यार करोगे ना, एक मिनिट बेटी, उसके लिए प्यार प्यार करोगे ना, अगर भगवान भी आकर मुझे यह बोले ना, तब भी इन पर से मेरा भरोसा नहीं टूटेगा, हीज माई सोल मेट, अगर लडकी ने ठान लिया तो कोई भी इंसान उसे रोक नहीं सकता, सुनिए, जूस, और मेरी बहू बनेगी तो हैपी ही उससे शादी मतलब मैं हैपी, इसलिए पिता जी मैं भी हैपी से प्यार करने लगा हूं शायद मैं घलत कर रहा हूं क्योंकि अभी जिससे प्यार करता है मैं भी उससे प्यार करने लगा हूं हम दुनों को एकी लड़की से प्यार नहीं करना चाहिए पिता अरे वेटा तुम दोनों दो हो ये किस ने कहा यही ने जिस लड़की से प्यार किया है, तू भी उसी लड़की से प्यार क्यों नहीं कर लेता। भले ही तेरे पास दो ब्रेन है, पर इस शरीर में दिल तो एक ही है ना, फर्स टाइम। तुम्हारी ये सोच मुझे बहुत अच्छी लग रही है। मुझे बहुत खुशी हो रही है ये बेटा, बहुत अच्छा लग रहा है। बेटा इस वक्त तेरे दिल में जो बात है उसे अभी के ब्रेन में डाल देनी चाहिए। प्रभा, ये बताओ, वो आ गया क्या। हाँ, हाँ, आ गया। क्यों, ट्विटर की खोश किसने की। राम गोपाल वर्मा। तेरे बड़े भाई राम ने क्या किया है पता है। तुम्हार पास दो ब्रेन से फिर भी मैंने एकसेप्ट किया। लेकिन तैड़ी एकसेप्ट करेंगी कि नहीं पता नहीं। मैंने तुम्हारे डेड़ी को मना लिया है। मतलब? कल हमारी इंगेजमेंट है। लेकिन कैसे मना लिया। हिप्नोटाइज। येस। नमस्कार, बैठिये। आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप शादी के लिए इतनी जल्दी तैयार हो जाएंगे। ये तो मैने कभी सोचा ही नहीं था। अभी तक मैं तैयार नहीं हूँ। जबर्दस्तिहा करवाईए। यही तो सच है। कॉंग्रेचुलेशन्स दॉक्टर। टॉप 10 ब्रेंज सेर्जेंस में आप नंबर वन सिलेक्ट हो चुके हैं। कॉंग्रेचुलेशन्स क्या बल कॉंग्रेट्स। सतुर जी कैसे है। मुझे यहां देखके शॉक्ड हो गय क्या। अल्रेडी मेरे और आपकी बेटी के बीच बहुत कुछ होने वाला है। वैसे आपने मेरे स्टेटिस की वज़य से शादी के लिए मना कर दिया था न। लेकिन अब मेरी बात ज्यान से सुनो। तेरी बेटी का रेप करके उसका वीडियो बनाके यूट्यूब पे अप्लोड कर दूँगा। अप्लोड यूट्यूब। समझ तो गय ही होंगे न। मुझसे इस तरह करवाई थी इसने। मेरी बेटी की जिंदगी के बारे में कोई भी ये बात ना जान पाए। इसलिए मैंने शादी के लिए हां की थी। कॉलेज में गुंडे लड़के इसे परिशान ना करें। इसलिए वोमेंस कॉलेज में अड्मिशन करवाया। बेटी की हिफासित के वारे में सोचने वाली मेरी जैसे करोणों बाप है। जिनको ऐसा डर होता है। सोची अगर आपकी बेटी होती और कोई आकर आपको बोलता कि मैं उसका रेप करके उसका वीडियो यूट्यूब पे अप्लोड कर दूगा। तो ऐसे मैं आप ही सोच के बताई कि आप क्या करते सार। मार डालता। तो अभी को मार डालते हैं सार। मैं आपके बेटे से उसकी शादी किरवाऊंगा। जो शराब पीकर बड़ों की बेज़त्ती करे उस अभी से नहीं। बलकि राम से। इंसान अपने अंदर कैसे बदलाव ला सकता है। ये बात राम ही अभी को समझा सकता है। और कोई नहीं। एक लड़के को कैसे और क्या करना चाहिए। इसका बेस्ट एक्जमपल इसके अंदर का राम ही है। तो बेटी राम को दूँगा, अभी को नहीं दूँगा। भला ऐसा कैसे हो सकता है। अभी और राम दोनों अलग-अलग नहीं है न। अलग कर देंगे। जब यह छोटा था, तो मैंने आपको कहा था ना कि 35 लाग रुपए लगेंगे। तब आपने मेरी बात नहीं मानी। लेकिन अब मैं अपनी बेटी की खुशी के लिए 35 करोड तक खर्च करने को तयार हूँ। राम पॉजिटिव है, अभी नेगटिव है। अभी का ब्रेन निकाल दूगा। आप उसे निकालनी की नहीं, बलकि मारनी की बात कर रहे। तो फिर आप ऐसा ही समझ लीजिए। अभी के दिमाग का कोई फायदा है क्या बताईए। यह हमारे हॉस्पिटल में काम करती है, एक कमपाउंडर है। और आप बताईए अभी कौन है। एक गया गुजरा लड़का। रायम के अगर बच्चे होंगे तो वह आक्सफ़र्ड युनिवर्सिटी में पढ़ सकते है। वाइफ को वह वर्ल्ड टूर ले जा सकता है। उसके पतले अगर अभी हुआ, तो वह शेयर आटो में ही घुमाएगा। सर, अगर आपका बेटा अभी राम है, तो मैं अपनी बेटी नहीं दूँगा। अगर सिर्फ राम है, तो मुझे मंजूर है। अभी को मैंने पाला है। वह ऐसा नहीं कर सकता। मुझे विश्वास नहीं है। अच्छा जी, तो जरा इसे देखिये। तरी बेटी का रेप करके, उसका वीडियो बनाके, यूट्यूब पे अपलोड कर तुर। अपलोड, यूट्यूब। मेरा सिर्फ एक ही बेटा है, जिसका नाम है राम। मोहूरत निकलवाकर हमें खबर कर दीजिएगा। डैडी। बेटी, मुझे अभी बेलकुल पसंद नहीं। सिर्फ राम पसंद है। अगर जिन्दगी में खुशाली चाहिए, तो सिर्फ राम से ही शादी करना। वही खुश रखेगा। राम सबको पसंद है। तुम्हारी शादी उससे ही होगी। चलो। काफी देर से पी रहा है तू। मुझे अपने बेटे राम की शादी का इंतजाम करना है। मुझे जाना होगा। राम, तुने मेरे साथ ऐसा किया। मुझे यकीन नहीं हो रहा है। क्यूं किया। ये सब किसी और के सामने किया होता। तो मुझे कोई दुखना होता। और तू तू मेरा अपना भाई है ना। तो ऐसा क्यूं किया। आज मैं टूट गया हूँ रहा हम क्यों ससूर जी के साथ ये नाटक क्यों किया तूने मतलब हॉस्पिटल पे तू एवरीधिंग तूने का बार। क्यों शुक्ति यंद्ट ऊइस का ये झानता बता अभी को क्यूं मारना चाहता है तू अभी को क्यों मारना चाहता है बता बोलता क्यू नहीं क्योंकि मैं उसे पसंद नहीं करता हूँ वो मुझे जरा भी पसंद नहीं है बच्पन से ही मैं उसे नहीं पसंद करता स्टेट में फर्स्ट आने के लिए मैंने कितनी मेहनद की थी पांच एक्जाम्स मैंने पास किये, सब में मैंने सौ में से सौ लाए, लेकिन, लेकिन एक एक्जाम उसने दिया, जिसमें मुझे चौतिस नमर मिले, सेट में फरस्ट आना मेरा सपना था, लेकिन उसने मेरा सपना तोड़ दिया, इंटर्मेडियेट के टॉप टेन रैंक में मैं भी एक रैंक पाना चाहता था आप तो जानते हैं न मुझे कौन सी रैंक मिले मेरा ये सपना भी उसकी वज़ा से चूर चूर हो गया मुझे रोना आता था लेकिन मैं अपना दर्द किसे बताता हूं वो मेरी लाइफ में ना है इसके लिए मैंने कितनी कोशिश है कि हर शनिवार में मंदिर जाने को सोचता था लेकिन वो मुझे लड़कियों की बीच पब ले जाता था मुझे शीड़ग दारु वालों से बिल्कुल नफर्द है लेकिन वो मुझे मुझे उसे चौन से मार देने काबन करता है और वो है कि वो ये सम उससे रोज करवाता है और इन सब के पीछे आपकी गलती है आपने उसे कभी मना ही नहीं किया वो तो मुझे गंदी गलियों में भी ले गया गंदी गलियों में मैं तो एक बड़ाद्बी बनना चाहता था, सबका बाला करना चाहता था, सबको रोजगार देना चाहता था, लेकिन उसने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, मैं चाहता था मेरी कमपनी का पूरी दुनिया में नाम हो, हासारो लाखो लोग उसमें काम करें, लोग मेरी कमपनी के मैं तो शेर क्यों कि कियों के लिखते हैं, यह बगवान, सब के किस्मत यहां लिखते हैं!!! लेकिन मेरी दिमाग में क्यों लिख दी, क्यों लिख दी, एक रीजन, एक रीजन बताईए, जिससे मैं अभी को प्यार करूँ, वो मेरे अंदर वाइरिस की तरह है, और मैं हमेशा उसका एक्स्ट्रा लगेज उठाता रहता हूँ, वो स्क्रैप है पापा, इसलिए उसका मरना सही होगा, यह गलती आपकी है, फिर फापकी, बच्पन में ही, आपको, वो चाहिए कि मैं डिसाइट करना चाहिए था, दोनों को रखने के बारे में सोच क्या आपने गलती कर दी, अभी भी निर्णे आपका ही है आपको मैं चाहिए या फिर अभी चाहिए मुझे जिन्दा रहना या फिर अभी को जिन्दा रहना आप कुछ भी बोलिए कितना भी बोलिए अभी राम हेक नहीं हो सकते वो अलग है मैं अलग हूँ और हमका बेबी एक साथ मिलके नहीं रह सकते हैं अब निर्णा है आपके हाथ हो में है पी बेटा क्या डैडी मरने से पहले आखरी च्छा पूरी कर रहे हैं क्या 25 साल से वो मेरी वज़े से तकलीफ है रहा है वो बहुत ग्रेट है डैडी वो बहुत कुछ हासिल करना चाहता था वो साइंटिस्ट है डैडी लेकिन मैं स्क्रैप हूँ डैडी सिर्फ स्क्रैप मेरी वज़ा से राम की लाइफ खराब हो गई मुझे मार ही देना चाहिए मेरा इस दुनिया में कोई काम नहीं है कोई काम नहीं डैडी, शायद बात में मुझे कभी मोका ना मिले मुझे आज आपकी गोद में सर किसोन है डैडी मैं जीना चाहता हूँ डैडी मैं जीना चाहता था डैडी ये बात आप राम को मत बताना वो बरदास्ट नहीं कर पाएगा बहुत दुख होगा उसे हललुईया समस्तीश्वर की महिमा छत्र चाया में मेरे इशु के सामने हाजिर है आमिन आप इस शादी के लिए राजी हैं? हाँ राजी है लेकिन मैं राजी नहीं हूँ अरे भाई तुम लोग का लो? यहाँ सो रिटन गिफ्ट तो बनता है ना? अरे पाप्रे अरे पाप्रे अरे पाप्रे सिटी में चेहरा दिखाऊंगा तो अरेस्ट कर लेंगे इसी लिए यह मास्क लगा कर घूम रहा हूँ अरे तामा जी कुछ तो कीजिए है मेरी फैमिली को अगर हाथ लगाए नहीं आई विल कंपलेंटू दा कंट्रोल रूम है वह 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 मेरा भाई वह मेरी ताकत है वह मेरे लिए सब कुछ है मैंने आप से पूछा था ना कि उसके जीने के लिए एक वजा बताईए एक नहीं सौ वज़े है अभी की शरारत मुझे पसंद है लेकिन राम जो काम करता है वो मुझे पसंद है अगर तुम राम हो तो राम और अगर अभी हो तो अभी पर मैं तुम्हारे बगार जी नहीं सकती मैं तुम से प्यार करती हूँ मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि तुम कौन हो मेरे दिल ने तुम्हारे अंदर के दो इंसानों को कभी अलग नहीं समझा मुझे समझा गया पापा, अभी के बिना राम कुछ नहीं, और राम के बिना अभी कुछ नहीं राम ग्रेट है तो अभी भी ग्रेट है, नहीं तो राम भी कुछ नहीं अभी इस इक्वल टू राम उसकी वज़ा से मेरा करियर खराब हो गया तो मेरी वज़ा से उसका भी करियर खराब हुआ है, पिता जी मेरी वज़ा से आपकी जान को खत्रा हुआ और उसकी वज़ा से आज हम दोनों जिन्दा है वो भला किसी की जान क्यों लेगा अगर अभी राम मिल गएना तो मुझे मेरा प्यार मिल जाएगा अगर अभी राम मिल गएना तो मेरे माबाप भी खुश रहेंगे और हाँ पापा वो यहाँ नहीं पता चलता लेकिन यहाँ जरूर पता चलता है मुझे माफ कर दीजे मुझे सब समझा गया है कि हमारा अभी कैसा है अंकल को भी समझ में आ जाएगा इसलिए मैंने उसे फोन करके बुला लिया अरे पापरे तुमने बुला लिया उसे हाँ अंकल सच में फिर अभी को रहना चाहिए कि नहीं वो डी सीजन आपका होगा अभी को रहना चाहिए अभी को रहना चाहिए अभी को रहना चाहिए अईसा क्या, मैं खुद एर रेमन का फैनू, म्यूजिक बजाता, बसा गैंग पाथ मेरा दमाद आगया, त्या पटक्या अईसा क्या झाई कलास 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 प्रह थयाँ कर दो प्रहान प्रॉटाश प्रहीण ट्रॉटे कलास कलास सब्सक्राइब प्रॉटे झाल